नमस्कार दोस्तों, आज के इंटरनेशनल न्यूज एनालिसिस में हम डिस्कशन करेंगे ISRAEL और ईरान के बीच शुरू हुए युद्ध के बारे में। जैसा कि आपको पता है, 1 अप्रैल 2024 को ईरान ने सीरिया के दमिश्क वाले क्षेत्र में स्थित ईरान के वाणिज्यिक दूतावास पर हमला कर दिया था। दूतावास पर किए गए हमले को ईरान ने वियना कन्वेंशन 1961 का उल्लंघन बताया। वियना कन्वेंशन 1961 में आया था, जिसके अनुसार किसी भी देश को अन्य देश के ऊपर उसके राजनीतिक परिसर, दूतावास पर हमला करना प्रतिबंधित है। यूएनओ के चार्टर आर्टिकल 51 में कहा गया है कि यदि यूएनओ के किसी सदस्य देश के खिलाफ सशस्त्र हमला होता है तो व्यक्तिगत एवं सामूहिक आत्मरक्षा का अधिकार संबंधित देश को होगा। बात करें ISRAEL और ईरान के संबंधों के बारे में, तो उससे पहले हम बात करते हैं ईरान और यूएसए के संबंधों के बारे में। यूएसए और ईरान के बीच दुश्मनी की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन से हो गई थी, जब वहां के पीएम मोहम्मद मुसद्दिक को गद्दी से हटाकर ईरान के शाह रजा पहलवी को गद्दी पर बैठा दिया गया था। शाह रजा पहलवी पश्चिमी देशों, यूएसए और ISRAEL के समर्थक थे। साल था 1978 का, जिस वर्ष ईरान के राजा शाह रजा पहलवी ने अपने राजमहल में एक शानदार पार्टी बुलाई, जिसमें यूएसए के उपराष्ट्रपति सिप्रो अग्नेयू, यूएसएसआर के कई बड़े नेता जिसमें शामिल होते हैं, जबकि उस समय के ईरान के धार्मिक नेता आयतुल्लाह खुमैनी ने इसे शैतानों की पार्टी कहा। खुमैनी ने शाही परिवार के खिलाफ ईरान की जनता को खड़ा कर दिया। दिसंबर 1978 का समय आता है जिसमें 20 लाख से अधिक लोग तेहरान के शाहयाद चौक पर इकट्ठा होते हैं और इस भीड़ को देखकर रजा पहलवी जो थे वो देश छोड़ने को मजबूर हो गए। अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी का समय आता है, खुमैनी इराक से ईरान लौटे और देश को एक इस्लामिक देश घोषित कर दिया। ईरान में शरिया कानून लागू हो गया। खुमैनी ने यूएसए एवं ISRAEL से संबंध तोड़ दिए, उनके दूतावास बंद कर दिए। बात करें ईरान और ISRAEL की दोस्ती की कहानी की शुरुआत 1948 से होती है। 1948 में मिडिल ईस्ट में फिलिस्तीन की जगह ISRAEL एक नया यहूदी देश बना, तो तुर्की के बाद ईरान दूसरा देश था जिसने इसे मान्यता प्रदान किया। ईरान एवं ISRAEL के मध्य संबंध इतने अच्छे थे कि ईरान की खुफिया एजेंसी सवाक को इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद से ट्रेनिंग मिलती थी। ईरान यूएसए से दूर होने पर रूस के निकट चला गया तथा यूएसए सुन्नी समर्थक देश सऊदी अरब की तरफ बढ़ा। वर्तमान में देखा जाए तो विश्व दो गुटों में बटा हुआ दिखाई दे रहा है। एक तरफ रूस, ईरान, उत्तरी कोरिया, चीन है, तो दूसरी तरफ USA, Israel, France, Britain, Ukraine दिखाई दे रहे हैं। 1 अप्रैल इसी प्रॉक्सी वार का हिस्सा थी। इसमें ईरान के दो टॉप आर्मी कमांडर समेत 13 लोग मारे गए थे। इसके बाद ईरान ने ISRAEL से बदला लेने की धमकी दी थी। इसी घटनाक्रम के कारण ईरान ने ISRAEL पर हमला बोल दिया। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आगे ऐसी ही लगातार वीडियो हम लाते रहेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।